Hello friend, welcome to my channel Namita kitchen corner. मैं Namita और आज मैं आप लोग के साथ masala oats की स्वादिष्ट, चटपटी और हेल्दी Recipe शेयर करने जा रही हूँ। oats हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा ग्रेन माना जाता है, इसलिए ये बहुत ही हेल्दी ब्रेकफास्ट है। इससे पहले भी हमने oats की और भी सारी रेसिपियाँ शेयर की हैं, जैसे कि oats स्मूदी, oats पराठा और मिल्क oats. आप चाहें तो उसे भी चेकआउट कर सकते हैं, हमारे चैनल पे ये सारी Recipe मिल जाएंगी आपको। तो चलिए आज हम masala oats बनाते हैं। उसके लिए हमने एक पैन में 2 चम्मच घी डाल दिया है और घी के गर्म होने के बाद हम इसमें थोड़ी सी 1/4 चम्मच जीरा डाल देंगे। जीरा के चटकने के बाद हम इसमें 1/4 चम्मच सरसों के दाने डाल देंगे और इसे भी चटकने देंगे। तो अभी ये दोनों अच्छे से चटक गए हैं। अब हम इसमें एक मीडियम साइज का बारीक कटा हुआ प्याज डाल देते हैं और इसमें हम थोड़े से कड़ी पत्ते भी डाल देंगे। कड़ी पत्ते से oats का स्वाद जो है ये बहुत अच्छा आता है। और एक हरी मिर्च डाल दी है बारीक काट के, आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। छोटी वाली हरी मिर्च थी। इसे थोड़ी देर सौटे कर लेंगे। जब प्याज हल्का सा सॉफ्ट हो जाए तब हम इसमें मीडियम साइज का एक टमाटर डाल देंगे, बारीक कटा हुआ है, इसे डाल देते हैं। टमाटर को हम अच्छे से चला लेंगे। चलाकर इसे हम ढककर मीडियम फ्लेम पर हल्का सा सॉफ्ट होने तक पकाएंगे। तो अभी हम इसे ढक देते हैं, बीच में चेक कर लेंगे। गैस के फ्लेम को मीडियम ही रखा है। तो थोड़ी देर बाद हम इसे चेक कर रहे हैं। अभी ये टमाटो जो है वो हल्के हल्के से सॉफ्ट हो गए हैं। इतना ज़्यादा सॉफ्ट नहीं किया है हमने, क्योंकि हमें इसमें oats भी डालना है। oats के साथ भी हम इसे पकाएंगे थोड़ी देर। तो ये हमने आधा कप oats डाल दिया है। oats को हम 1 या आधा मिनट के लिए भून लेंगे। ज़्यादा देर नहीं भूनेंगे, बस आधा से 1 मिनट ही भूनेंगे और गैस के फ्लेम को मीडियम रखकर ही भूनेंगे। ढक देते हैं इसे, बीच बीच में चला लेंगे। टोमेटो भी सॉफ्ट हो जाएगी और oats भी भुन जाएगी तब तक। तो ये 1 मिनट हो गया है और oats जो है वो हल्का हल्का सा भुन गया है। टोमेटो जो है वो पूरी तरीके से सॉफ्ट हो गई है। अब हम इसमें पानी डालेंगे। पानी हम इसमें 2 कप डालेंगे। तो ये हम 1 कप डालते हैं और 1 कप और डाल देंगे। पूरे 2 कप हम इसमें पानी डाल रहे हैं। और पानी डालने के बाद हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। 1/4 चम्मच डाला है। और थोड़ी सी हम इसमें हाफ टी स्पून ये गरम मसाला डाल देंगे। दोनों को डालकर मिला देंगे और इसमें हम अभी कुछ नहीं डालेंगे, बस इतना ही। गरम मसाला से इसमें बहुत ही अच्छा स्वाद आ जाता है। अगर आप गरम मसाला नहीं खाना चाहते हैं तो गरम मसाला की जगह ब्लैक पेपर भी डाल सकते हैं, काली मिर्च।
डालकर चला लेने के बाद हम गैस के फ्लेम को मीडियम हाई कर देंगे। एकदम ज़्यादा हाई नहीं करेंगे, हल्का सा बस हाई करेंगे, मीडियम से थोड़ा ज़्यादा, और एक उबाल आने देंगे ढककर इसे। तो अभी देखिए एक उबाल आ गई है, हम इसे चेक कर रहे हैं। oats जो है वो पकना शुरू हो गई है। ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, 2-3 मिनट ही लगता है oats को सॉफ्ट होने में। तो अभी हम इसे एक बार अच्छे से चला देंगे और वापस से ढककर इसे हम पकने देंगे। अभी हम गैस के फ्लेम को मीडियम कर देंगे क्योंकि पानी जो है इसमें का कम हो गया है। मीडियम फ्लेम पर थोड़ी देर इसे हम और पका लेंगे ताकि ये अच्छे से एकदम कुक हो जाए। तो थोड़ी देर हो गई है। अभी आप देख सकते हैं टोमेटो जो है वो पूरी तरीके से इसमें गल गए हैं और ये oats भी है वो भी खिले खिले से हो गए हैं और इसमें कि पानी जो है वो भी काफ़ी हद तक सूख गई है। एकदम ड्राई करके हम इसे नहीं पकाएंगे, नहीं तो ये बहुत ज़्यादा सूख जाती है। हल्का सा गीला रखेंगे तो गैस को बंद करने के बाद ये थोड़ी सी और थिक हो जाती है, इसीलिए अब हम इसको इतने पर ही बंद कर देंगे। oats अच्छे से पक गई है और इसे अब हम गरम-गरम सर्व कर लेंगे। बहुत ही अच्छा कम समय में बन जाने वाला हेल्दी चटपटा ब्रेकफास्ट है ये। सो फ्रेंड्स, आपको ये Recipe oats की कैसी लगी? अच्छी लगी है तो Recipe को लाइक, शेयर और कमेंट करें। चैनल को भी सब्सक्राइब करें। मैं मिलती हूँ आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।